हाई फ्रेंड इस वीडियो में मैं क्लैंप मीटर के बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाला तो फ्रेंड वीडियो में बने रहिएगा बारीकी से हम लोग क्लैंप मीटर के बारे में जानते हैं friend इस meter को clamp meter इसलिए काते हैं केंगि इसे clamp किया जाता है clamp meter का basically is没事 है करेंट को measure करने के लिए होता है करेंट मेजर करने के लिए क्लैंप मेडर का जेनरली इस्तमाल किया जाता है लेकिन उसके अलावा इसमें और भी चीजें मेजर होती है मैं आगे बताऊंगा कि इसमें और क्या क्या मेजर होता है सबसे पहले जानेंगे करेंट मेजर करने के लिए इसमें क्या करते हैं तो फ्र करेंट जो है सम होकर हमें मिलेगा तो प्रतेक फेज का देखना है तो हम लोग फेज में इसको कलेंप मिटर को लगाते हैं इसको लगाने का सबसे अच्छा और बहतर तरीका है फ्रेंड कि जिस भी वायर से हमें इस कलेंप मिटर को लगा कर और उसका करेंट मिजर करना है उस में हम लोग इस क्लेंप मिटर को लगाते हैं लगाने का ही बहतर तरीका है कि करेंट जिस दिशा में फ्लो हो रहा है जैसे माल लिजे कि एक तार है येक तार है माल लिजे एक तार है और करेंट यहां से इधर इधर आगे की तरफ फ्लो हो रही है तो हम लोग क्लेंप मिटर को इस तरह से इधर face में लगाएंगे और इधर back लगाएंगे आनि कि जिधर से current flow हो रहा है उधर इस face को रखेंगे और इस back को पीछे रखेंगे और इसे open करके उस पे लगा देंगे तो हमें यहाँ पर current का measurement सो होगा अब जानते हैं friend कि इसमें और क्या क्या measure कर सकते हैं तो friend देखिए यहाँ पर तो एक lamp meter से current measure हो गया लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें यह लगाने के लिए दिया हुआ है वाइरस लगाने के लिए दिये हुए है आनि props friend इसमें props लगाएंगे जैसे यहाँ पर common है यहाँ vault और resistance measure करने के लिए है तो इसमें और इसमें लगाकर हम और भी चीज़ें measure कर सकते हैं यहाँ आप यहाँ पर देख सकते हैं जब से पहले तो यह current mode में रखेंगे यह भी यहाँ इदर current mode में है आनि 200 amp और 1000 amp और दो-100 amp और 1000 amp तो इस तरह का measure करने के लिए इस प्रॉपreally मेजर करेंगे इस तरह यह वैं में इस फीय। प्रॉप्स का इस्त्माल नहीं होगा तो अब आगे देखते हैं कि improvements का इस्तमाल करते हैं हम लोग क्या क्या measure कर सकते हैं। इस प्रोब्स को लगा कर हम लोग इस पर्वल्टेज AC 750 तक कर सकते हैं फिर वञाटेज DC 1000 अनी 1000 वर्टेज तक DC को मेज़र कर सकते हैं। इसके अलावे यहाँ पर हम लोग कांटीडिव और फिर 200 किलो ओम और 200 को भी मेज़र कर सकते इसके अलावे यहां पर आप देख सकते हैं कि 20 मेगा ओम और 2000 मेगा ओम जो है हम लोग इसमें मेजर कर सकते हैं लेकिन इसको मेजर करने के लिए फ्रेंड हमें ध्यान देना है कि इसको इसमें लगा कर रखेंगे क्योंकि इसमें ओम और वाल्टेज लिखा हुआ है तो हम जिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद आपको ये वीडियो कैसा लगा समझ में आया की नहीं कमेंट सेक्शन में जरूर में एंजन करें फ्रेंड और अधी और कुछ चीजों के बारे में जानना है तो कृप्या हमें कमेंट में जरूर लिखें वीडिय पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल में बने रहना चाहते हैं और भी वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड थांक यू